mithun rashi 2022 सितंबर का महीना किस प्रकार व्यतीत होगा, तो आइए जानते हैं मिथुन राशि वालों के बारे में। सितंबर का मंथ किस प्रकार जाएगा उससे पूर्व भी मैं बता देना चाहती हूँ कि हम जो भी राशिफल लेते हैं वो हम चंद्र राशि के हिसाब से लेते हैं। That is आपकी जन्म पत्रिका के हिसाब से, हॉरोस्कोप के हिसाब से जो आपका राशिफल निकल कर आता है उसी के हिसाब से हम यहाँ प्रिडिक्शन कर रहे हैं। कृपया इसको सन साइन से आपने कंफ्यूज नहीं करना है, ठीक। तो आइए जानते हैं। तो जेमिनाइज मिथुन राशि वालों के लिए महीना अच्छा रहेगा। हम देखते हैं कि जो युवा पीढ़ी के लोग हैं वो अपने पूर्व अर्जित किए हुए ज्ञान से हो सकता है कुछ नया शुरू करने की सोचे, कोई बिजनेस, कोई प्रोफेशन जो उन्होंने पहले पढ़ा था फिर छोड़ दिया, फिर वो जॉब में लग गए, अब उनके मन में आ रहा है कि हम ऐसा कुछ स्टार्ट करें, तो this is the right time, आप स्टार्ट कर सकते हैं। और साथ ही अगर आपके पैसे कहीं फंसे हुए थे तो इस महीने आपको कुछ पैसे, सारे तो नहीं, कुछ पैसे मिलने का योग बनता है। तो आपको बहुत बहुत मुबारकबाद, बहुत बहुत कंग्रेचुलेशन, इसके लिए बधाई, क्योंकि फंसा हुआ पैसा जब वापस आता है तो राहत तो बहुत मिलती है, बहुत चैन आता है, है ना। तो आपका जो पैसा कहीं स्टक था, आपने किसी को दिया था या कहीं पर अटक गया था आपका पैसा, वहां से थोड़ा सा पैसा वापस आने की उम्मीद है, तो उस जॉय को रिलिश करें और जो पैसा आए उसमें से थोड़ी सी राशि प्रभु चरणों में भी अर्पित कर दें। कुछ उनके लिए वस्त्र खरीद ले, उनके लिए भोजन बनाए, उन्हें खिलाएं और फिर स्वयं खा लें। बस इतना सा करना है, ठीक है, ताकि और जो बची धनराशि है वो भी आने वाले महीनों में आपको शीघ्र ही प्राप्त हो। एक और बात मैंने आप सभी से कहनी है, वो ये है कि इस प्रकार की मंशा भी देखी जाती है कि हो सकता है कि आपका अपने मित्रों से विछोह हो, कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट हो, तो वो मैं आपसे कहना चाहती हूँ, स्पेशली फाइनेंशियल ग्राउंड्स को लेके किसी भी प्रकार की मिसअंडरस्टैंडिंग उत्पन्न मत होने दीजिएगा, क्योंकि ना आपके दिल में कुछ बुरा होगा ना उनके दिल में कुछ बुरा होगा। योग ही कुछ ऐसा सा बना हुआ है मिसअंडरस्टैंडिंग होने का। तो जो भी बात होगी उसको वर्बली बात करके सॉर्ट आउट कर लीजिएगा। और ये महीने की बात है, बस इन थर्टी डेज के बाद आपकी सारी चीजें सॉर्ट आउट हो जाएंगी। बाकी रिलेशनशिप में मैं देखती हूँ कि पुराना कोई रिलेशनशिप जो अगर आपका खराब हो गया था वो इस महीने ठीक होने के भी योग बनते हैं, पर वो ऐसा रिलेशनशिप होगा जिससे आपकी वार्तालाप नहीं हो रही बहुत समय से, बहुत समय से आप उनसे कांटेक्ट में नहीं हैं, लेकिन अब उनसे आपकी वार्तालाप होनी शुरू हो गई है और ये आपके लिए शुभ होगा, ये आपके लिए अच्छा होगा। तो अगर कोई आपका पुराना व्यक्ति, आपका मित्र खास करके वापस आता है, ये मित्रों के लिए ज्यादा है, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड की बात मैं यहाँ नहीं कर रही, मित्रों के लिए, फ्रेंडशिप्स या रिलेटिव्स जिनसे हमारी बातचीत नहीं हुई हो, वो कोई वापस आते हैं तो आप इस चीज को सेलिब्रेट कीजिएगा, क्योंकि वो बहुत अच्छे जोन में आ रहे हैं, आप भी बहुत अच्छे जोन में हैं और आगे आप लोगों की ये युति आपके लिए बहुत बेनिफिशियल साबित होगी, ठीक है।
अब हम आ जाते हैं स्टूडेंट्स की तरफ। तो स्टूडेंट्स का तो मैंने आपको बता ही दिया, पढ़ाई पे अच्छा ध्यान दीजिए। ये पढ़ाई जो आप ये कर रहे हैं अच्छे से कर रहे हैं, आगे जाके आपके बिजनेस के रूप में परिणत हो, इसके बहुत बहुत चांसेस देखे जाते हैं। जॉब के क्षेत्र में, कार्य के क्षेत्र में भी पैसे, मैं ये तो नहीं कहती कि धन का बहुत वृद्धि योग है, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत आपको रिलैक्सेशन मिलेगा एंड वर्क एनवायरनमेंट में थोड़ा आपको रिलैक्सेशन मिलेगा, इस सेंस में कि रिकग्निशन आपको मिलेगा और हो सकता है आने वाले टाइम में आपकी प्रमोशन भी हो। ठीक है, तो आइए अब हम जानते हैं हेल्थ। तो हेल्थ के बारे में मैं कहना चाहती हूँ, ज़्यादा तीखा चटपटा मिर्ची और बहुत ज़्यादा नॉन वेज उग्र पदार्थ, प्याज लहसुन बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में अवॉइड करना है, क्योंकि हीट के माध्यम से पेट में बहुत गड़बड़ हो ये देखी जाती है। इतनी गड़बड़ की एसिड बनना शुरू हो जाए तो पेट को ठंडा रखने के लिए ठंडी तासीर की चीज़ें, ठंडा पानी पीने नहीं कह रही हूँ मैं, ठंडी तासीर की चीज़ें आपने ज़्यादा उपयोग करनी है। अब आइए जानते हैं लकी कलर के बारे में। तो लकी कलर जो जेमिनाई राशि वालों के लिए निकल कर आता है वो निकल कर आता है येलो एंड सी ग्रीन। तो इन सभी बातों का आप प्रयोग करें, ऐसे वस्त्र प्रभु को चढ़ाएं, ऐसे वस्त्र अपने लिए भी खरीदें लेकिन पहले प्रभु को चढ़ाएं। अगर स्त्री है तो पहले राधा रानी को या गौरी माता को चढ़ाएं कि आप इसको पहने और फिर उसको पहने, या अपनी बेटी को दें या किसी को दें। उनको आप चाहे तो ऑर्नामेंट्स भी अर्पित कर सकते हैं, आप उनको चाहे तो येलो कलर के फ्लावर्स दे सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें करिए और अपने ऑरे को उनके ऑरे से भरपूर कर लीजिए, प्रभु के ऑरे से, जिनको आप ये चीज़ें चढ़ा के यूज़ करेंगे, और फिर देखिए कि कैसे आपकी सारी चीज़ें और मंगलमय होती जाती हैं। तो आशा है आपका महीना बहुत अच्छा व्यतीत हो, आप मुस्कुराएं और दूसरों के भी मुस्कुराने का कारण बने। धन्यवाद।